को organicchemistry में बड़ी परेशानी होती है कि हम कैसे organicchemistry पढ़ें। कम से कम चार से पाँच क्वेश्चंस हर साल जरूर पूछे जाते हैं, तब तक आपको कोई चैप्टर क्लास ट्वेल्थ का समझने वाला, समझ में आने वाला नहीं है। हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आज हम कुछ नई स्ट्रेटजी के साथ organicchemistry कैसे प्रिपेयर करें, जैसा कि मैंने बोर्ड पे लिखा हुआ जी, JEE और NEET के लिए हम कैसे organicchemistry प्रिपेयर करें, आज हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे और मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। यहाँ जैसा लिखा है how to prepare organic chemistry, organic chemistry का बड़ा ही रोल है पेपर में, इसलिए organic chemistry को हम कैसे प्रिपेयर करेंगे स्पेशली JEE और NEET एग्जामिनेशन के लिए। अगर हम इसको दो अलग-अलग पार्ट में देखें बेटा, तो क्लास एलेवेंथ और क्लास ट्वेल्व का यहाँ आपको सिलेबस या जो चैप्टर्स हैं वो लिखे गए हैं। इन चैप्टर्स का क्या रोल है इन एग्ज़ाम में या बोर्ड एग्ज़ाम में, इसको आप बखूबी जानते हैं। क्लास एलेवेंथ में अगर हम देखें तो कौन-कौन से चीज़, कौन-कौन से चैप्टर आपको बहुत अच्छे से पढ़ने हैं। जो सारे चैप्टर्स हैं वो बेटा I U P S C, international union of pure and applied chemistry, ये I U P S C system आपको पढ़ लेना है कि आप कैसे किसी कंपाउंड का नामनक्लेचर कर सकते हो। दूसरा बेटा आइसोमेरिज्म, आइसोमेरिज्म I U P S C पढ़ने के बाद आपको क्या पढ़ना है, आइसोमेरिज्म पढ़ना है। इसके बाद आपको generalorganicchemistry पढ़नी है। <clears throat> सीरियल वाइज से जैसे इसका नाम लिखा हुआ है उसी क्रम में अगर आप प्रिपेयर करते हैं तो आपको ज़्यादा ही फ़ायदा मिलने वाला है। इसके बाद बेटा हो गया हाइड्रोकार्बन्स। हाइड्रोकार्बन्स से रिलेटेड अगर हम हाइड्रोकार्बन्स थोड़ा सा भी पढ़ लें तो हम क्लास ट्वेल्थ में इसी से रिलेटेड हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स में सारे बहुत सारे कंपाउंड्स या बहुत सारे क्वेश्चंस कर सकते हैं। तो इन हेलो एल्केन्स और हेलो एरीन्स को पढ़ने से पहले हाइड्रोकार्बन का पढ़ना ज़रूरी है। फिर लास्ट में बचता बेटा इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री। ये इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री बहुत छोटा सा चैप्टर है जिसको आप बड़े ही आसानी से तैयार कर सकते हैं। बच्चों मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर इस क्लास एलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ में ये जो चैप्टर goc है, अगर आप क्लास एलेवेंथ में goc chapter generalorganicchemistry नहीं पढ़े हैं तो आपको क्लास ट्वेल्व में कोई भी ऑर्गेनिक का चैप्टर समझ में आने वाला नहीं है। तो अगर आपके पास समय कम है तो कम से कम goc ज़रूर पढ़ें। क्लास एलेवेंथ का जो टॉपिक है generalorganicchemistry, इस goc को जब तक आप नहीं पढ़ोगे तब तक आपको कोई चैप्टर क्लास ट्वेल्थ का समझने वाला, समझ में आने वाला नहीं है। तो कम से कम आप goc पढ़ें और IUPAC and आइसोमेरिज्म सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें goc है बेटा। goc पढ़ने के बाद आपको अगर समय मिल रहा है तो IUPAC और आइसोमेरिज्म जरूर पढ़ें। अगर कम से कम ये तीन चैप्टर आपने पढ़ लिए तो क्लास ट्वेल्थ में जितने भी चैप्टर हैं वो आपके समझ में आसानी से आ जाएंगे। इसलिए आप यही सीक्वेंस बना लेंगे कि क्लास, इसके लिए मैं बार-बार आपको रिकमेंड कर रहा हूँ कि goc के बिना पढ़े आप organic chemistry के बारे में कुछ नहीं जान सकते, इसलिए ज़रूरी है कि goc आपको ज़रूर पढ़ना ही पढ़ना है। तो सबसे पहले goc पढ़ें, आईयूपीएसी पढ़ें और आइसोमेरिज्म पढ़ें। ये नीचे वाला अगर पढ़ पाएँ तो बढ़िया, नहीं पढ़ पाएँ तो आप इसको क्लास ट्वेल्व के सारे चैप्टर्स कर सकते हैं, जिससे आपको ज़्यादा ही बेनिफिशियल होगा, आप क्वेश्चंस कर सकते हैं। फिर अगर हम क्लास ट्वेल्व में चलें तो क्लास ट्वेल्व का पहला चैप्टर स्टार्ट होता है हैलो एल्केन्स और हैलो एरीन से, ठीक है ना। ये अगर कंप्लीट कर लेते हैं फिर इसके बाद आपका अगला चैप्टर हो गया एल्कोहल, फिनॉल और ईथर। एल्कोहल, फिनॉल और ईथर आपको पता होगा, एल्कोहल फंक्शनल ग्रुप ओ एच वाला, phenol C six H five O H वाला और ईथर जिसमें ओ फंक्शनल ग्रुप होता है। फिर हम बात करते हैं बेटा कार्बोनिल कंपाउंड्स। कार्बोनिल कंपाउंड्स का मतलब ऐसे कंपाउंड जिनमें कार्बोनिल फंक्शनल ग्रुप होता है, जो एल्डिहाइड और कीटोन में पाए जाते हैं, या एल्डिहाइड एंड कीटोन्स जो होते हैं वो कार्बोनिल कंपाउंड्स कहलाते हैं। फिर बात आती है एमीन्स की। अब इसमें amines, primary amine, secondary amine और टर्सरी अमीन, तो एमीन्स इसके बाद आप तैयार करेंगे। फिर बेटा आता है बायोमालिक्यूल्स और पॉलीमर्स। बायोमालिक्यूल्स, पॉलीमर्स और CD, chemistry in everyday life. तो इन सारे चैप्टर्स को आप सीरियल से क्लास इलेवेंथ में ये सारे चैप्टर पढ़ने हैं और क्लास ट्वेल्व में ये सारे चैप्टर दिए गए हैं, इनको आप इसी सीक्वेंस में पढ़ेंगे, इसीलिए क्लास इलेवेंथ और क्लास ट्वेल्व में ये सारे चैप्टर दिए गए हैं। अगर हम इनको इस बायोमालिक्यूल्स, पॉलीमर्स और केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ और इसके अलावा ये जो इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री है, इन चार चैप्टर्स को वन टू थ्री एंड फोर, इन चार चैप्टर्स को अगर हम देखते हैं बेटा तो ये चारों चैप्टर बहुत ही छोटे हैं और जिसमें से कम से कम चार से पाँच क्वेश्चंस हर साल ज़रूर पूछे जाते हैं और इसको आप बड़े ही आसानी से प्रिपेयर भी कर सकते हो। ये बाकी कंपाउंड जैसे इन सारे इक्वेशन, इन सारे चैप्टर्स में आपको रिएक्शन मैकेनिज्म पढ़ना पड़ेगा, रिएक्शन पढ़ना पड़ेगा, लेकिन अगर इन चैप्टर्स की बात करें, बायोमालिक्यूल्स की बात करें, पॉलीमर्स की बात करें, केमिस्ट्री इन एवरीडे लाइफ बात करें या एनवायरमेंटल केमिस्ट्री की बात करें, तो इनमें से आपको क्वेश्चंस बड़े ही आसान, अगर आप एक बार दो बार पढ़ लेंगे और क्वेश्चन किस तरह का पूछता है उस क्वेश्चन को देख लेंगे तो आप इस क्वेश्चन के नेचर को समझ सकते हैं और बड़े ही आसानी से आप क्वेश्चन कर सकते हैं। तो ये स्ट्रेटेजी हो गई किस तरह से बहुत सारे बच्चों को organic chemistry में बड़ी परेशानी होती है कि हम कैसे organic chemistry पढ़ें, कैसे उसको प्रिपेयर करें। तो आप स्टार्ट कहाँ से करेंगे बेटा, जैसा जो सीक्वेंस मैंने बताया है उस सीक्वेंस में आपको, अगर आप क्लास इलेवेंथ में सबसे पहले organic chemistry जानने से, organic chemistry स्टार्ट करने से पहले आपको उस कंपाउंड का आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर पता होना चाहिए और आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर जानने के लिए आपको इस चैप्टर पढ़ना होगा। आईयूपीएसी, फिर उसके बाद आइसोमेरिज्म, फिर इसी सीक्वेंस में आप पढ़ते चले जाएंगे तो आपको लगेगा कि आप इससे रिलेटेड क्वेश्चंस बड़े ही आसानी से कर सकते हैं। तो ये आज के वीडियो में मैंने आपके लिए स्ट्रेटजी लेकर आया था कि कैसे organic chemistry हम प्रिपेयर करेंगे। आने वाले वीडियो में मैं आपको एक एक करके सारे चैप्टर्स को आईयूपीएसी, आइसोमेरिज्म या goc, इन सारे चैप्टर्स से थ्योरेटिकल पार्ट या इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस होंगे मैं आपके लिए लेकर के आऊँगा। तब तक के लिए हम अगले वीडियो में फिर मिलते हैं कि इन चैप्टर से या इस टॉपिक से रिलेटेड क्या-क्या क्वेश्चंस आपको मिलने वाले हैं। तो thank you so much for watching.